अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, खासतौर से उन लोगों के लिए जो लोग अभी इंडिया से और भी कई कंट्री से कुवैत के लिए आना चाहते हैं। दोस्तों, कुवैत ऑफ डीजीसीए की तरफ से एक बहुत ही इम्पोर्टेंट update जारी किया गया है। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, traveller sent back from the airport vaccination certificate don't match passport. तो दोस्तों आपको बता दें कि जैसे कि कुवैत आने से पहले आपको वैक्सीनेशन लगाना ज़रूरी है और वैक्सीन लगाते समय दोस्तों आप अपना आईडी, अगर आप कुवैत में रहते हैं या फिर कुवैत आना चाहते हैं तो दोस्तों आप वैक्सीन के अंदर जो भी आपका पासपोर्ट के अंदर डिटेल है वही डालें। अगर आपके आधार कार्ड में डिटेल है तो वो ना डालें। यानी कि दोस्तों यहाँ पे क्लियर बता दिया गया है कि जो लोग भी कुवैत आना चाहते हैं या फिर कोई और भी कंट्री, दुबई हो या फिर दोहा हो, कतर हो, कहीं पे भी, उन्हें ज़रूरी है कि उनका जो वैक्सीन सर्टिफिकेट है वो पासपोर्ट के साथ, जो भी पासपोर्ट में डिटेल है उसके साथ मैच खाना चाहिए। दोस्तों अगर आपका पासपोर्ट में कुछ और डिटेल है और वैक्सीन सर्टिफिकेट में कोई और डिटेल है तो आपको एयरपोर्ट से ही रिटर्न कर दिया जाएगा। दोस्तों ये बहुत ही बड़ी इंपॉर्टेंट update है उन सभी प्रवासी के लिए जो लोग भी अभी कुवैत के अंदर एंट्री करना चाहते हैं। यहाँ पे दोस्तों कुवैत ऑफ डीजीसी की तरफ से एक update के द्वारा बताया गया है कि पहले भी कई ऐसे प्रवासी थे जिनको एयरपोर्ट पे रिटर्न कर दिया गया था, जिसके कारण उनका जो टिकट था, पीसीआर, होटल सभी कुछ उसका लॉस्ट हो गया था, यानी कि उनको नुकसान उठाना पड़ा था। इसीलिए दोस्तों आप सभी लोग ध्यान रखें, जो लोग भी कुवैत में अभी आते हैं नया वीज़ा पे या फिर वैलिड वीज़ा है तो आप अपना कंप्लीट प्रोसीजर करा के ही कुवैत के अंदर आएँ। जो भी आपका डॉक्यूमेंट्स है अच्छी तरह चेक कर लें और जो भी कुवैत ऑफ मिनिस्ट्री का वेबसाइट है जहां पे आपको कोरोना का सर्टिफिकेट अपलोड करना है वो सभी कुछ सभी डिटेल आप सही से डालें, तभी दोस्तों आपको अप्रूवल मिलेगा। उसके बाद आप कुवैत के अंदर एंट्री कर सकते हैं। उसके बाद उसके बाद दोस्तों दूसरी बात ये कि अगर किसी का भी जो पासपोर्ट पे डिटेल है अगर उसका कोरोना सर्टिफिकेट में कुछ गलत हो गया है तो दोस्तों उसको आप मॉडिफाई करवा सकते हैं, या फिर जहां से भी आपने कोविड नाइन्टीन का वैक्सीन लगाया है वहां पे जाके उसे सही करवा सकते हैं। जैसे कि दोस्तों जिन भाइयों ने कुवैत में लगाया है जो यहाँ पे मिसरिफ हैं वहाँ पे भी जाके आप उनको दोबारा से मॉडिफाई करवा सकते हैं, यानी कि पासपोर्ट ले जा करके उसको सही करवा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों कुवैत से अगली update एक बुरी update है। आपको बता दें कि कुवैत कैबिनेट का एक मंत्री जिनका नाम है अल मुनव्वर, दोस्तों उनके द्वारा बताया गया है कि कुवैत से जितने भी expats हैं जो लोग पैसे ट्रांसफ़र करते हैं बैंक से, उन्हें उन पैसे में से टैक्स भरना पड़ेगा। तो टैक्स किसको भरना पड़ेगा दोस्तों, आपको बता दें कि जिनका सैलरी 350 के डी से ऊपर है उन लोगों को टैक्स भरना पड़ सकता है। यहाँ पे बताया गया है कि जो उनकी सैलरी है वो साल भर में अगर 50% से ज़्यादा ट्रांसफ़र कर ट्रांसफ़र करते हैं तो उन्हें सालाना के तौर पे 5% उन सभी सैलरी को इंक्लूड करके उन्हें देना पड़ेगा। दोस्तों आपको बता दें कि ये कानून के बारे में पहले भी कई बार बहस हो चुका है। पहले भी एक बार आया था कि इस कानून को लागू किया जाए, लेकिन बाद में फाइनल डिसीजन आने के बाद इस कानून को कैंसिल कर दिया गया था। लेकिन दोबारा से इस कानून के बारे में मीटिंग हो रही है। तो दोस्तों, अभी फाइनली लागू नहीं किया गया है ये नया कानून को, लेकिन बताया गया है कि इसके ऊपर डिस्कस किया जाएगा। जिनका भी सैलरी 350 के से ऊपर है, हो सकता है कि उसे पैसे ट्रांसफ़र करने के टाइम पाँच परसेंट तक टैक्स देना पड़ सकता है। तो दोस्तों, ये बुरी खबर है उन सभी प्रवासी के लिए, लेकिन उनके लिए भी अच्छी update है जिनका सैलरी कम है, जैसे कि लेबर कैटेगरी में है, सौ के डी है, एक सौ पचास यानी कि तीन सौ पचास के डी से नीचे नीचे जिसका है उसको टैक्स नहीं लगेगा, बिल्कुल टैक्स से फ्री रहेंगे वो। तो दोस्तों, कुवैत से ये दो इम्पोर्टेंट और बड़ी update था। दोस्तों, कुवैत से देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करें। दोस्तों, मिलते हैं कुवैत से अगली update के साथ।